Hello students and welcome to my channel Anita Shiksha. आज हम बात करेंगे 11th क्लास की Hornbill एंड snapshot जो दो बुक्स हैं आपकी text book and supplementary books, उनमें से कौन से चैप्टर्स जो आपके एग्ज़ाम में नहीं आएंगे, जिनको डिलीट कर दिया गया है इस बार syllabus में से, जो आपके 2021 के exams में नहीं आएंगे। ये देखिए, ये आपकी बुक है snapshot और ये आपकी बुक है टेक्स्ट बुक Hornbill. इन दोनों बुक्स में से ये चैप्टर्स आपके इस साल हटा दिए गए हैं जो आपको एग्ज़ाम के लिए तैयार नहीं करने हैं। तो जो आपकी फर्स्ट बुक है, जो Hornbill जो टेक्स्ट बुक है, उसमें आप देखिए कि जो चैप्टर्स हटाए गए हैं वो चैप्टर्स हैं chapter number 3, chapter number 4, chapter number 6 and 1 poem. ये चैप्टर्स आपके हटा दिए गए हैं। और snapshot जो बुक है उसमें से चैप्टर नंबर 6 एंड 7 आपके रिमूव कर दिए गए हैं। अगर आप चाहें तो इस पेज का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अदरवाइज़ मैं आपको एक बार और डिटेल में पूरा समझा देती हूँ कि जिस तरह से ये आपकी दोनों बुक्स के कवर पेज हैं और ये आपका snapshot का जो कंटेंट है, जो चैप्टर्स हैं चैप्टर नंबर 1 से लेके चैप्टर नंबर 8, इसमें आपके जो दो चैप्टर्स हटाए गए हैं वो है चैप्टर नंबर 6 एंड 7। ये दो चैप्टर्स आपके इसमें इस साल एग्ज़ाम में नहीं आएंगे, इन दोनों को रिमूव कर दिया गया है। तो अगर हम इनको रिमूव कर देते हैं तो आप चाहें तो इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये चैप्टर्स आपके इस बार एग्ज़ाम में आएंगे। The summer of the beautiful white horse, दूसरा the address, Ranga's marriage, Albert Einstein at school, Mother's Day and chapter number 8 the tale of Melon City. ये चैप्टर्स आपको खाली अभी इस सत्र में एग्ज़ाम में तैयार करने हैं। दूसरी बुक हम जो आपकी है वो है Hornbill. Hornbill में आपके 8 चैप्टर्स हैं, जिन 8 चैप्टर्स में से हटाने के बाद में जो syllabus बचता है वो ये बचता है, जिसमें चैप्टर नंबर 3, 4 एंड 6 को अगर आप हटा देते हैं तो चैप्टर नंबर 3, 4 एंड 6 को हटाने के बाद में आपका इसमें भी काफ़ी कोर्स कम हो जाता है। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आपको सिर्फ 5 चैप्टर्स पढ़ने हैं। The portrait of a lady, lesson number 2, we are not afraid to die if we can All be together lesson number five seven and eight बस यही आपको इस साल एग्ज़ाम में तैयारी करनी है। और जो आपका पोएम है पोइट्री वाला जो पोर्शन है, उसमें से भी एक पोएम हटाई गई है। बाकी पोएम्स आपको पढ़नी है। तो जो पोएम हटाई गई है वो देखिए द लेब्रनम टॉप ये सिर्फ़ एक पोएम आपके एग्ज़ाम के लिए हटाई गई है, जो आपको रिमूव कर दी है, जो आपको अब की बार एग्ज़ाम में नहीं आएगी। तो इसको भी आप नोट कर लीजिए कि एक पोएम भी आपके एग्ज़ाम में से डिलीट कर दिया गया है इस चैप्टर को। तो ये आपका सारा का सारा रिवाइज syllabus मैंने बताया और डिलीटेड पोर्शन जो आपका 2021 में एग्ज़ाम में नहीं आएगा। अब अगर हम इसका आ, देखते हैं कि जो रिवाइज syllabus है उसके अंदर आपका पेपर का जो पैटर्न होगा वो किस टाइप से होगा वो भी आप देख लीजिए कि आपका जो रीडिंग पोर्शन है वो ट्वेंटी मार्क्स का होगा, राइटिंग पोर्शन थर्टी मार्क्स का होगा, ग्रामर पोर्शन आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा एंड जो टेक्स्ट के जो क्वेश्चंस आएँगे वो थर्टी मार्क्स के होंगे। तो इसको भी अगर आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट लेके आप रख सकते हैं ताकि आप अपने एग्ज़ाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। ये इसका फ़र्स्ट पेज है और इसका ये सेकंड पेज है। तो आप इसको भी अगर चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके तैयारी कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको अब समझ में आ गया होगा कि आपके 11th class में कौन कौन से चैप्टर्स हटा दिए हैं जिनको आपको एग्ज़ाम के लिए पढ़ना नहीं है, और वो चैप्टर्स भी समझ में आ गए होंगे कि कौन से चैप्टर्स की तैयारी करनी है। तो all the best for your upcoming exams और don't forget to like, subscribe and share my channel and wait for the upcoming videos. मैंने आपका Hornbill का एक चैप्टर भी डाल दिया है, एक पोएम भी डाल दी है जो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक में देख सकते हैं और उसको आप पढ़ सकते हैं। And all the best for your upcoming exams. Thank you, have a nice day.